वैज्ञानिकों का संघर्ष है कि यहाँ से शुरुआत की और आज यहाँ पर पहुँच गए हैं और यह संघर्ष लगातार जारी भी रहने वाला है। आइए शुरुआत सो थर्ड पर पहुँचने से पहले जो नींव का जो पत्थर होता है चंद्रयान फ़र्स्ट जो है उसके बारे में बातचीत करते हैं। चंद्रयान फ़र्स्ट आपसे जानते हो, ये चंद्रयान फ़र्स्ट की फ़ोटो आपको दिखाई दे रही है। देखिए चंद्रयान फ़र्स्ट जो है 22 अक्टूबर हुआ था, लेकिन दोस्तों इससे पहले जिसने शुरुआत की उनको भी आज याद करना पड़ेगा। 15 अगस्त 2003, सुनिएगा, 15 अगस्त 2003 को चंद्रयान की औपचारिक शुरुआत जो है वो उस समय जो हमारे प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, उन्होंने शुरुआत की थी। 15 अगस्त 2003 को औपचारिक घोषणा की थी कि भारत चाँद को फतेह करने के लिए शुरुआत करने वाला है। और लगभग पांच साल बाद 22 अक्टूबर 2008 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से जो है वो हमने चंद्रयान फर्स्ट को लॉन्च किया था। P S L V C ग्यारह जो रॉकेट है हमारा, इसके द्वारा हमने लॉन्च किया, ठीक है। P S L V C ग्यारह सौ रॉकेट जो आपके, इसके द्वारा 22 अक्टूबर 2008 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से हमने चंद्रयान फर्स्ट लॉन्च किया। क्योंकि दोस्तों चंद्रयान फर्स्ट पूछूं आपसे, क्योंकि रसगुल्ला ये दोस्तों एक ऑर्बिटर सो मिशन था आपके, मतलब दोस्तों इस दोस्तों अगर पूछे दोस्तों, मतलब दोस्तों इस मिशन का उद्देश्य केवल चाँद से चाँद की जो कक्षा है उसके चारों ओर चक्कर लगाना था, उस पर उतरना नहीं था, केवल दोस्तों चक्कर लगाना उद्देश्य था। ये मिशन ऑर्बिटर मिशन था और अब दोस्तों संपर्क टूट चुका है इससे हमारा, इसने सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ इसका, इसने सारे काम किए अपने, और जल की जो उपलब्धता है इसके बारे में चंद्रयान फर्स्ट ने बताया था। 22 अक्टूबर 2008 को हमने इसको लॉन्च किया, P S L V C ग्यारह के द्वारा लॉन्च किया। इसके बाद दोस्तों चंद्रयान सेकंड, देखिएगा चंद्रयान सेकंड जिससे हमें बहुत सारी उम्मीदें थी, और दोस्तों ये चंद्रयान सेकंड आपके वो 22 जुलाई 2019 को हमने लॉन्च किया था। क्योंकि रसगुल्ला दोस्तों पहले वाला जो फर्स्ट था हमारा वो दोस्तों केवल दोस्तों ऑर्बिटर मिशन था, मतलब दोस्तों केवल दोस्तों घूमने वाला मिशन था, वो चाँद की सतह पर उतरने वाला मिशन नहीं था। इसलिए दोस्तों हमने अब रसगुल्ला जो है सो ऑर्बिटर सो चाँद के आपके चारों ओर से घूमने वाला, आपके साथ दोस्तों लैंडर उसकी सतह पर से उतरने वाला, और रोवर दोस्तों उसकी सतह पर चलने वाला जो है वो भी था इसमें प्रज्ञान। ये तीनों हमने लॉन्च किए। 22 जुलाई 2019 को हमने लॉन्च किया Chandrayaan second G S L V M K third जो एम से हमने लॉन्च किया था। G S L V M K third दोस्तों एम एन रॉकेट से 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान अड़तीस सौ पचास किलोग्राम जो है इसका वजन था। ये भी दोस्तों सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ था। जिस रॉकेट से हमने आज चंद्रयान थर्ड लॉन्च किया है उस रॉकेट ने अब तक जो सात बार सात बार उड़ान भरी है, और आपको जानकर खुशी होगी, प्राउड होगा, सातों की सात बार सफल उड़ान उसने भरी है। एल वी एम थर्ड जो हमारा रॉकेट है, ठीक है। अब सुनिए दोस्तों आपके, ये दोस्तों चंद्रयान सेकंड बाईस जुलाई को लॉन्च हुआ है, G S L V M K third M N से लॉन्च हुआ था, अड़तीस सौ पचास किलोग्राम इसका दोस्तों वजन था, ऑर्बिटर था ये, लैंडर था दोस्तों, रोवर भी था। दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग सो करने ही वाला था, दक्षिणी ध्रुव है। अरे अभी तो बताऊँगा दोस्तों, आपको लगता होगा कि भारत चौथा देश बनने वाला है, ना रसगुल्ला भारत फ़र्स्ट देश बनने वाला है। और बताऊँगा क्यों कठिन है साउथ पोल पर लैंडिंग करना, क्यों हमने साउथ पोल चुना है, क्यों चंद्रयान थर्ड 99.9 परसेंट सफल होने वाला है। इन तीन मुद्दों पर आपको बातचीत करने वाले। देखिए सो सात बार दोस्तों इस रॉकेट ने उड़ान भरी और सातों बार सफल उड़ान भरी है इसने। इसमें ऑर्बिटर है, लैंडर है, इसमें रोवर था, विक्रम विक्रम साराभाई के नाम पर था। और सो रोवर जो अपना सो प्रज्ञान आपके सो रोवर प्रज्ञान था, जिसका अर्थ बुद्धि होता है, जिसका अर्थ ध्रुव जो है आपके उस पर सो सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला था। लेकिन दोस्तों उससे दो किलोमीटर से पहले ही आपके क्या हुआ, इस लैंडर जो लैंडर है उसकी स्पीड क्या है, इस लैंडर की स्पीड बढ़ गई थी। और रसगुल्ला दोस्तों ये सॉफ्ट सॉफ्ट लैंडिंग करने की बजाय, सॉफ्ट लैंडिंग करने की बजाय क्या हुआ, ये क्रैश हो गया था। ये आपने सुना होगा, ये हमने पढ़ा भी था। हमारा दिल टूटा यहाँ पर, हमारा दिल से टूटा यहाँ पर मात्र सो मात्र दो किलोमीटर, मतलब दोस्तों कुछ सेकंड सो कुछ सेकंड पहले क्या हुआ, कुछ सेकंड पहले ये हमारा सपना टूट गया। मतलब दोस्तों अगर ये लैंडिंग होती तो भारत उस समय सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला देश बनता। वो हमारा सपना था दोस्तों, और वो सपना जो है वो दो किलोमीटर पहले दोस्तों आपके दो किलोमीटर पहले स्पीड बढ़ने से क्या हुआ, सपना टूट गया था। लेकिन सपना हमारा टूटा, 140 करोड़ देशवासियों का सपना टूटा, लेकिन इसरो ने हार नहीं मानी। देखिए कमाल तो यही है दोस्तों, इसरो लगा जुलाई 2019 के बाद में वो समय फिर आ गया दोस्तों, फिर समय आ गया 14 जुलाई। दोस्तों देखिएगा एक बार दोस्तों, फिर मैं आपको चंद्रयान सेकंड दिखा रहा हूँ दोस्तों। इसमें दोस्तों आपके लैंडर, लैंडर और आपके अंदर, इसके अंदर रोवर भी था आपके, लैंडर सो रोवर इसके अंदर है। ये चंद्रयान सेकंड था और रसगुल्ला वो समय आ गया 14 जुलाई 2023, आज की वो तारीख है। श्री हरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा 14 जुलाई 2023 फ्राइडे का दिन दोस्तों, और दोपहर के दो बज के पैंतीस मिनट पर काउंटिंग स्टार्ट थी। काउंटिंग मतलब दोस्तों जब ये जब ये लॉन्च हो रहा था ना दोस्तों, जब वो लॉन्चिंग के लिए काउंटिंग स्टार्ट हुई कि five four three two one और लॉन्च। और दोस्तों जब इग्निशन दोस्तों स्टार्ट हुआ, जब वो जब दोस्तों जैसे पटाखा दोस्तों लॉन्च होता है उससे पहले तो जो जलता दोस्तों जैसे दोस्तों जलना स्टार्ट हुआ और उसकी लॉन्चिंग हुई तो भाई साहब ऐसा लग रहा था कि ये हमारा दिल लेके उड़ रहा है क्या दोस्तों। ये लॉन्चिंग होती है चंद्रयान थर्ड की, चंद्रयान थर्ड चौदह जुलाई 2023 दोस्तों इसकी लॉन्चिंग होती है। दोपहर के दो बज के दो सौ पैंतीस मिनट पर लॉन्च होता है। 615 करोड़ रुपए। अरे सुन लो रे, जितने में आदि पुरुष फिल्म बनी थी ना, हमारा चंद्रयान जो है वो चंद्रमा को फतेह करने लग, लग गया है। भारत का हो सकता है, भारत का हो सकता है फर्स्ट देश बन जाए कुछ कुछ महीनों बाद में। जितने में तुमने आदि पुरुष बनाई थी ना, जो तुमने मजाक बनाए थे, उतने में रसगुल्ला हमारे वैज्ञानिकों ने उससे कम में चंद्रयान थर्ड वर्ल्ड का सबसे वर्ल्ड का सबसे सस्ता दोस्तों क्या है, चंद्रयान मिशन कौन सा, ये चंद्रयान थर्ड मिशन है, 615 करोड़ रुपए इसकी कीमत थी। एल वी एम थर्ड जो कार के दिखाया है वो इसी ने L V M third M four दोस्तों जो रॉकेट है, इसे हम बाहुबली भी कहते हैं, इसे हम फैटमैन भी कहते हैं। मतलब दोस्तों इस दोस्तों रॉकेट सो, इस रॉकेट का दोस्तों आपके 642 टन जो है, इसका खुद का दोस्तों वजन कितना है, इसका खुद बाहुबली जो रॉकेट है, अभी दिखाऊंगा आपको, वीडियो भी दिखाऊंगा, वो लॉन्चिंग वाली।